Hello friends, Somya's kitchen में आपका स्वागत है। ये देखिए, ये है अचार का पराठा, आम के अचार का पराठा। और देखिए पूरे में अचार बहुत ही अच्छी तरीके से भरा हुआ है और जो पराठा है वो बिल्कुल भी नहीं फटा है। तो उसके लिए एक ट्रिक अपनाते हैं। ये जो अचार का जो मसाला होता है ना, उसको एक प्लेट में करके रख दें तो सारा जो तेल है वो नीचे की तरफ आ जाता है। और फिर लास्ट में इसको टिश्यू पेपर से तेल को सोख लें तो टिश्यू पेपर में सारा ऑयल आ जाता है। उसके बाद पराठे को बनाएं तो एक तो पराठे बिल्कुल भी फटेंगे नहीं और बहुत ही अच्छी तरीके से बेल करके आप पराठों को बना सकते हैं। जो नॉर्मल आटा होता है वही लिया है मैंने, जैसे सादा पराठों का जो आटा मार के रखते हैं वही, और उसमें इस तरीके से आम के अचार को भरा है। और आप देख सकते हैं अच्छी क्वांटिटी में भरा है। और इस अचार के साथ और कुछ ज़रूरत ही नहीं पड़ती है, दही है और भी मतलब प्याज है, कुछ भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। और आप इसको बहुत ही आसानी से बना करके और टिफ़िन में रख सकते हैं। कहीं बाहर जाना हो तो ऐसे पराठे बना करके ले जाएं और रोल करके खाएं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। ये देखिए बहुत ही आसानी से पराठा मिल गया और बिल्कुल भी फटा नहीं है पराठा। अब पराठे को गर्म तवे पर डालेंगे और घी में, ऑयल में जैसे आपने सेक आप सेकना चाहें वैसे सेक सकते हैं। ये देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से फूल रहा है पराठा और बिल्कुल भी फटा नहीं है पराठे, क्योंकि ऑयल जो था वो सारा निकाल दिया था और जो थोड़ा बहुत ऑयल रह गया था उसको टिश्यू पेपर से पोंछ दिया, मतलब दबा दबा करके टिश्यू पेपर से निकाल दिया उसमें से। और ये देखिए बहुत ही अच्छा पराठा सेक करके तैयार है। बस जब भी होता है ना कि कुछ खाने का मन कर रहा है और कुछ है नहीं बनाने को, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है, तो आप ये पराठा बना करके खा सकते हैं और कहीं भी बाहर ले जा सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार पराठा बनता है। तो आप एक बार ज़रूर बना करके देखें और कमेंट ज़रूर करें कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं।